नमस्कार दोस्तों, मैं Monika Agarwal Astro World में आपका स्वागत करती हूँ। इस बार जो नाग पंचमी है वो 13 अगस्त दिन शुक्रवार की है। देखिए, सावन में वैसे तो सारे ही दिन बहुत शुभ होते हैं कोई भी पूजा जप तप दान के लिए, लेकिन नाग पंचमी बहुत विशेष तिथि होती है राहु केतु की पूजा के लिए, क्योंकि जो नागों का संबंध है वो हमारे राहु केतु से जोड़ा जाता है। तो अगर आपकी पत्री में कहीं भी कोई राहु केतु से संबंधित दोष है तो उस दिन अगर आप पूजा करेंगे तो आपके समस्त दोषों से आपको मुक्ति मिलेगी। क्योंकि जब राहु केतु हमारी पत्री में खराब होते हैं तो बहुत सारे खराब दोष, काल सर्प दोष, गुरु चंडाल योग, बहुत सारे दोषों का निर्माण निर्माण करते हैं। और दूसरा, इस साल तो राहु केतु अपनी उच्च राशि में है, तो अगर आप कोई भी इनसे संबंधित पूजा करते हैं तो आपको बहुत ज़्यादा शुभ और फलदायी होगा। तो आपको पहले मैं ये बताऊंगी कि आपको कैसे पता चले कि राहु केतु आपकी पत्री में खराब दोष का निर्माण कर रहे हैं। देखिए, अगर आपको रात को सोते में खराब सपने आते हैं, आप सपने देखकर डर जाते हैं, आपके व्यवसाय में निरंतर हानि हो रही है, आपकी आर्थिक स्थिति कमज़ोर हो रही है, आपको रोज़ कोर्ट कचहरी के चक्कर लगाने पड़ रहे हैं, आपके घर में किसी को ऐसी बीमारी हो गई है जो पता ही नहीं चल रही है। दूसरा, आपके आपके किसी के आपके घर में किसी के वैवाहिक जीवन में बहुत परेशानी चल रही है, कलह हो रही है, या किसी बच्चे के विवाह में बहुत विलंब हो रहा है, आपके यहाँ संतान उत्पत्ति में परेशानी है, तो इस दिन आप उस ना, नाग दोष की आप विशेष पूजा करते हैं तो आपको बहुत उत्तम फल मिलता है। उसके लिए आपको करना यह है, आप सुबह उठ के सबसे पहले हाथ जोड़कर बोलें, हे नाग, जल में, थल में, आकाश में, पाताल में, बापी में, कूप में, आप जहाँ कहीं भी हैं आपको शत शत प्रणाम। उसके बाद आप नंगे पैर आप किसी शिव मंदिर में जाएं और उस मंदिर की छत की सफाई करके एक आप लाल रंग का ध्वज लगाएं और एक पीतल के नाग नागिन मंदिर में प्रतिष्ठित करा के आप भोले बाबा का रुद्राभिषेक कराएं और पार्वती जी को लाल चुनरी, हरी चूड़ी, हरी मेहंदी और एक चांदी की पायल भेंट करें। राहु जो कि हमारे पितरों का कारक है, उस दिन आप किसी ब्राह्मण को घर बुलाएं और उसको भोजन कराएं और किसी तांबे के पात्र में दूध, चावल, चीनी का दान करें। और उस दिन अगर आप नाग केसर, चंदन या जामुन का पेड़ लगाते हैं तो वो आपके लिए सोने पे सुहागा होगा, क्योंकि ये इससे आपके सारे राहु केतु के जो भी दोष हैं वो सब खत्म हो जाएंगे। अगर लेकिन उस दिन आप अगर आ, कोई भी मान लीजिए कोई विधिवत पूजा भी नहीं करवा पा रहे हैं तो उस दिन सबसे अच्छा है कि आप इन तीनों पेड़ों में से जामुन का या नाग केसर का या चंदन का पेड़ लगा लें और आप उसके रोज़ दर्शन करें, उसमें पानी दें और उसके नीचे दीपक जलाएंगे तो आपको इनके समस्त दोषों से बहुत जल्दी मुक्ति मिल जाएगी। नमस्कार दोस्तों, मेरा वीडियो आपको एक कैसा लगा आप प्लीज़ नीचे कमेंट सेक्शन में लिखिए और मेरी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए।